नमस्कार, live Indian guard से मैं केतकी। आग का आतंक पूरा dhanbad रो रहा है, लेकिन इससे इतर यूनियन बजट आ चुका है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन लक्ष्मी रूपेण बनकर उन्होंने लाल कलर के बही खाते में टैबलेट से इस बार बजट पढ़ा। पूरे देश ने सुना बजट के भाषण को और अब समय आ गया है भाषण से विश्लेषण का। इस वक्त मैं मौजूद हूँ dhanbad के बैंक मोड़ में, न्यू मार्केट में। ये चेंबर ऑफ कॉमर्स का ऑफिस है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ विश्लेषकों की टीम है। जी हाँ, आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई है और एक संस्था नहीं है, कुछ चार पांच संस्थाएं हैं। आपको पता चल जाएगा कुछ देर में कौन-कौन सी संस्थाएं हैं। मारवाड़ी विकास ट्रस्ट है, यहाँ चेंबर ऑफ कॉमर्स है, वो हैं, और भी कई संस्थाएं। और मंथन होने वाला है बजट पर और उसके रिगार्डिंग क्या कहना चाहते हैं वो लोग जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी है, आइए जुड़ते हैं उनके साथ। इस वक्त अनिल मुकीम जी से बात करने जा रहे हैं, ये सचिव हैं मारवाड़ी विकास ट्रस्ट के। सबसे पहले तो नमस्कार सर।
हाँ, आपको भी नमस्कार यहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस में आने के लिए।
जी सर, ये आज प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों रखी गई है?
प्रेस कॉन्फ्रेंस हम लोगों ने इसलिए रखा है कि dhanbad में काफ़ी दिनों के बाद ये बजट 23 का जो सेमिनार है, वो सेमिनार हम लोग पांच संस्थाओं के संयुक्त तत्वाधान में Marwari Vikas trust, institute of chartered accountants of India Dhanbad शाखा, Dhanbad income tax bar association, जिला चेंबर ऑफ कॉमर्स एवं झारखंड इंडस्ट्रीज ट्रेड एसोसिएशन, सभी संस्थाओं को मिलकर dhanbad में एक इस बजट पर एनालिसिस करने के लिए एक बड़ा संगम हम लोगों ने बनाने का प्रयास किया है। और इस संगम के को हम लोग राजकमल सरस्वती विद्या मंदिर का प्रांगण बनाए हैं और राजकमल सरस्वती विद्या मंदिर को दिनांक चार दो दो हज़ार तेईस को दिन में साढ़े दस बजे से लेकर चार बजे तक लगातार कलकत्ता से पधार रहे कर विशेषज्ञ, आयकर कर विशेषज्ञ पारस कोचर जी, वृद्धि कर विशेषज्ञ विकास पारख जी और के के अग्रवाल कर कर वृद्धि विशेषज्ञ बोकारो से पधार रहे हैं। और इसके अलावा dhanbad में भी बहुत सारे हमारे सीनियर चार्टर्ड अकाउंटेंट्स और एडवोकेट्स हैं। इन सबको लेके हम लोग व्यापारियों को इसके बारे में बताना चाहते हैं कि इस बजट का पूर्ण विश्लेषण कर कहाँ लाभ मिलेगा, कितना लाभ मिलेगा, ताकि वो अपने अकाउंट जैसा आपने कहा उस हिसाब से वो अपना प्लानिंग करेंगे, ताकि उनकी वार्षिक जो स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट्स होंगी वो एक अच्छी होगी और जिससे देश को लाभ मिलेगा।
आइए बात करते हैं मारवाड़ी विकास ट्रस्ट के कोषाध्यक्ष विनोद पसारी जी से। सर, आपसे जानना चाहूँगी, dhanbad में इस तरह के का आयोजन क्या पहले हो चुका है?
नहीं नहीं, ये जो आयोजन इस बार होने जा रहा है ये बहुत अद्भुत आयोजन होने जा रहा है, जिसमें कि पांच संस्था मिल करके एक साथ ये कार्यक्रम कर रही है।
जी। जी।
और इस कार्यक्रम में हम लोग पूरे समाज से जहाँ से भी लोग यहाँ पे आ सकते हैं वो आएँ इस फंक्शन में और इसका लाभ उठाएँ, क्योंकि ये कार्यक्रम बहुत बृहद कार्यक्रम है, बहुत जो भी आएंगे उसको पूर्णतः पूरी तरह लाभ मिलेगा इस कार्यक्रम में।
जी। मारवाड़ी विकास ट्रस्ट के लोगों को हमने सुना, अब बात करने की बारी है बैंक मोड़ चेंबर ऑफ कॉमर्स के सदस्यों से। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं बैंक मोड़ चेंबर ऑफ कॉमर्स के अध्यक्ष प्रमोद गोयल जी। उनसे जानते हैं इस नई इनिशिएटिव के बारे में। सर, आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, ये जो आयोजन है, बजट जो आता है, ये सरकार एक जारी कर देती है, वो बहुत बड़ा बजट होता है, बहुत लंबे पन्नों का, कई पन्नों का बजट होता है। आम जनता को इसकी जानकारी नहीं हो पाती है। तो कल जो एक समागम हो रहा है परसों जो है, ये समागम जो है बुद्धिजीवियों का, एक्सपर्ट का, व्यापारियों का, वकीलों का, संस्थाओं में बड़े बड़े जो और भी लोग हैं, सबका मिला के समागम हो रहा है, जिसमें कि हम अपने अनुभव को, अपने ज्ञान को सबके आम जनता के बीच में साझा करेंगे।
जी।
मेरा आग्रह होगा dhanbad के प्रत्येक लोगों से जो किसी न किसी दूसरे प्रोफेशन में या व्यापार में जुड़े हुए हैं, वो इस आयोजन का लाभ उठावें। और जो एक्सपर्ट आ रहे हैं, एक्सपर्ट की हमारे dhanbad में कमी नहीं है, dhanbad के एक्सपर्ट तो वहाँ रहेंगे ही, उसके अलावा भी जो है बाहर से भी एक्सपर्ट आ रहे हैं, हमारे कोलकाता से आ रहे हैं, बोकारो से आ रहे हैं, उनसे हम अपनी जानकारी लेंगे कि इस बजट का हम किस तरह उपयोग करें, कहाँ कहाँ हमें सावधानी बरतनी होगी, हमें क्या क्या मिला है, आगे क्या क्या हमको सावधानी रखनी है।
जी। जी।
इसलिए ये आयोजन मेरे हिसाब से एक व्यवसायिक वर्ग बोलिए, एक प्रोफेशनल वर्ग बोलिए, उनके लिए बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है ये। इस सभा में आके बड़े बड़े विद्वानों का जो है सलाह सुने, भाषण सुने, सुझाव सुने। और मैं यहाँ पर जैसे बैंगलोर चैम्बर ऑफ कॉमर्स का मैं अध्यक्ष हूँ और जिला चैम्बर का मैं सचिव हूँ।
जी। जी।
दोनों ओर से मैं इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए अपना पूरा प्रयास करूँगा ताकि सब लोगों तक ये जानकारी पहुँचे कि हम एक बहुत बड़ा समागम करने वाले हैं।
आइए बात करते हैं अब लोकेश अग्रवाल जी से। ये बैंक मोड़ चेंबर ऑफ कॉमर्स के सचिव हैं। सर, आपसे जानना चाहूँगी, आप क्या कहना चाहेंगे इस मुहिम को लेकर?
देखिए, ये एक कोशिश है कि जो कानूनी जटिल भाषा है उसको आम जन, आम व्यापारी सरल भाषा में समझ सके।
जी।
ये सरलता का की संगोष्ठी है। इसमें जो जटिल भाषा है उसको सरलीकरण करके जो आम जन समझ पाए उस भाषा में परिवर्तित करना।
अच्छा, इसीलिए इनिशिएटिव लिया गया।
जी बिल्कुल।
सर, एक बात और, आपने जब सरलीकरण की बात कही कि सिंप्लीफिकेशन लोग आज भी नहीं समझ पाते हैं, सर औरतें जो हैं भारत की, क्या वो इस बजट को समझ पाती हैं, आपको लगता है?
देखिए, आज जो महिला हैं वो पहले 20 साल 25 साल पहले वाली महिलाएं नहीं हैं।
जी। जी।
आज की महिलाएं बहुत समझदार हो गई हैं और वो जब घर का बजट संभालती हैं तो अब वो बाहर का भी बजट संभालने लायक हो गई हैं।
आइए बात करते हैं dhanbad income tax bar association के अध्यक्ष राजेश सिंघल जी से। सर, आप सीए हैं, तो जरा सीए के नज़रिए से बताइए।
मैं ऐसी हूँ।
वैसे तो सर ने बताया कि क्यों हम लोग आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज किया गया है, बजट से क्या आशाएं थी और क्या कितनी पूरी हुई हैं?
देखिए, ये बजट अगर देश के हित में बात करेंगे तो देश के हित में बजट है। ये लोक लुभावना बजट जिसको छूट दे देंगे, ऐसे दे देंगे, वैसे दे देंगे, वो सब चीज़ें क्यों नहीं की गई है।
जी।
स्ट्रेट राइट बजट किया गया है। टैक्स का कलेक्शन के लिए पूरा ध्यान रखा गया है। नया रिजीम और पुराने रिजीम में लोग कंफ्यूज करेंगे, उस प्रोफेशनल लोगों को हम लोगों को पार्टिकुलर दिक्कत होने वाली है। पब्लिक आके पूछेगी सात लाख रुपया का एग्जम्पशन है, अब हमारा टैक्स नहीं लगेगा। बट वास्तव स्थिति ये है कि जो पुराना रिजीम है, पुराने रिजीम के हिसाब से चल रहे हैं, नए रिजीम नया रिजीम के हिसाब से चल रहा है जिसका टैक्सेशन पूरा है। कई इसमें अमेंडमेंट आए हैं इस बजट के अंदर में, जिसका एनालिसिस हम लोग कल भी किए थे। हम लोग बराबर इस तरीके का सेमिनार का आयोजन करते रहते हैं, बट केवल प्रोफेशनल लोगों के साथ में हम लोग बैठ के करते हैं, ताकि जो हमारे क्लाइंट्स, जो व्यापारी वर्ग है या जो करदाता होते हैं, उनका बेनिफिट हम लोग पर्सनली वन टू वन करके दे पाते हैं।
जी। जी।
लेकिन कल का एक हम लोग का थॉट्स आया कि भाई क्यों नहीं सबको को मिल करके हम लोग जो वन टू वन करते हैं इसको मास लेवल पे किया जाए, जिसका हम लोगों ने पांचों संस्थाओं को मिल करके, जिसमें तीन व्यापार, दो व्यापारी लोगों की संस्थाएं हैं, जीटा और जिला चैम्बर, उसमें सभी को आते हैं। तो वन टू वन जो हम लोग करेंगे, जितने भी व्यापारियों के क्वेश्चंस हैं प्लस जो प्रोफेशनल के अमेंडमेंट्स हैं, जितने भी अमेंडमेंट्स हैं, हम लोग सारे को कल डिस्कस करेंगे कि किस तरीका का इसके व्यापार के ऊपर में क्या इफेक्ट आने वाला है। ये इफेक्ट का चर्चा और व्यापारियों के साथ में हम लोग करते हैं तो इसका सभी को बेनिफिट होने वाला है।
जी। जी।
और जितने लोग भी आएंगे सभी कोई इससे लाभान्वित होंगे। कोई एक अकेला केवल व्यापारी वर्ग लाभान्वित होगा या कोई प्रोफेशनल लाभान्वित होगा, ऐसा नहीं है। जितने लोग आएंगे सभी को फ़ायदा इसमें मिलने वाला है।
हम जान रहे हैं आज अलग-अलग जो फ्रैटर्निटी है वो जो बिजनेस को समझते हैं, क्योंकि मैं और आप बिजनेस को ज़्यादा नहीं समझते हैं, सबका अपना नज़रिया होता है। कुछ खास लोग हैं जैसे मारवाड़ी विकास ट्रस्ट एमवीटी, इनके अपने देखने का नज़रिया है इस बजट को, चेंबर ऑफ कॉमर्स अपने नज़रिए से देखता है। और आइए इसको आगे जिनसे मैं बात करने जा रही हूँ सौरभ अग्रवाल जी से, वो इसको किस नज़रिए से देखते हैं वो जानते हैं। सर, सबसे पहले तो बताएं आप किस संस्था से ताल्लुक़ रखते हैं?
सर मैं आईसीएआई dhanbad का उपाध्यक्ष हूँ।
जी सर, ये जो इस बार इनिशिएटिव लिया गया है, उस इनिशिएटिव, क्योंकि पहली बार मुझे ऐसा लग रहा है इस तरीके का कार्यक्रम ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, क्यों जरूरी है ये dhanbad के लिए?
अच्छा। हाँ। ये सबसे पहले मैं बोलना चाहूँगा कि हाँ, जो हम पांच संस्था मिल के ये करा रहे हैं, ये dhanbad वासियों के लिए बहुत बड़ा प्रोग्राम है। इनसे सभी व्यवसायिक वर्ग हो गए और कॉमन आदमी को बहुत लाभ होगा।
देखिए, जब बजट आता है तो आम आदमी सोचता है कि आज बजट है, जल्दी तैयार हो जाते हैं, नहा धो के आज बजट है, देखते हैं क्या है। पूरा बजट चलता है, सेशन ख़त्म होता है, दोपहर में वो सोचता है अरे क्या हुआ, कुछ उसको समझ में नहीं आता है। तो उसी वो सब दुविधाएं दूर करने के लिए और उनके मन में जो शंका है वो सब प्रश्न चिन्ह हटाने के लिए हमने एक ये बड़ा सेशन किया है, जिसमें dhanbad के हर एक व्यक्ति को अपना जो जो प्रश्न है वो पूछ के अपना क्लैरिफिकेशन कर सके, कोई भी डाउट हो तो।
जी, आइए जुड़ते हैं अब मारवाड़ी विकास ट्रस्ट के अध्यक्ष बाबूलाल अग्रवाल जी से। सबसे पहले तो नमस्कार सर।
हाँ, नमस्कार, आपको भी नमस्कार। और मैं पेशे से अधिवक्ता हूँ।
सर ये जी।
और हाँ बोलिए।
सर, ये जो इनिशिएटिव लिया जा रहा है dhanbad में, क्यों जरूरी है dhanbad वासियों के लिए?
dhanbad वासियों के लिए ज़रूरी है कि जो बजट आया है, बजट के बारे में सबको जानकारी नहीं हो पाती विस्तृत रूप से, इसीलिए ये सेमिनार किया गया सब संस्था मिलकर, ताकि सभी लोगों को, आम नागरिक को इसका लाभ मिल सके, इसीलिए बजट किया गया।
जी। एक के बाद एक हम सुन रहे हैं ओपिनियंस। ये आयोजन होना है राजकमल में, उससे पहले की तैयारियां चल रही हैं। आप समझ सकते हैं ये किसी के दिमाग की उपज हो, लेकिन उपज अच्छी है। इस वक्त एक और व्यक्ति के साथ जुड़ रहे हैं। अ, सर, पहले तो आप अपना परिचय दें।
ललित कुमार अग्रवाल, मारवाड़ी विकास मंच के एडवाइजर।
जी। अ, सर, ये जो इनिशिएटिव लिया जा रहा है dhanbad के लिए, आमतौर पे माना जाता है कि बजट से फर्क व्यापारियों को पड़ता है, उसके बाद फर्क पड़ता है तो घर के पुरुषों को।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
महिलाएं केवल ये देखती हैं कि फ्रिज महंगा हुआ या सस्ता।
हम्म।
आपको क्या लगता है इस तरीके के इनिशिएटिव से जो और जो तबका है, जैसे महिलाओं वाला हो गया, हाउस वाइफ्स का, वैसे जो वर्किंग है वो तो जानती हैं, और साथ ही साथ जो युवा हैं जिनकी इकोनॉमी में इंटरेस्ट नहीं है, क्या उनमें ये बजट को समझने की लालसा बढ़ेगी?
हम्म हम्म। हम्म हम्म। एकदम बढ़ेगी। इसीलिए ये सेमिनार किया गया है कि लोगों में ये लालसा हो समझने की कि ये सेमिनार से हम लोगों को क्या फ़ायदा होगा, वो ब्रीफ में बताया जाएगा कि इससे क्या लाभ होगा और क्या हानि होगी।
जी। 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 अच्छा सर, एक बात और जानना चाहूँगी, आप मारवाड़ी विकास ट्रस्ट के एडवाइजर हुए हैं, आपके घर में जो बजटिंग होती है उसमें ज़्यादा इम्पोर्टेंट किसका रोल होता है?
हम्म। हम्म। मेरी वाइफ का होता है।
वाइफ का होता है।
<laughs>
चलिए, ये जो अभी सर ने जवाब दिया, भारत के घरों में बस यही हाल होता है, बजट जो कंट्रोल करती हैं वो महिलाएं ही होती हैं। आइए एक, एक मैंने कहा इस बार का बजट अच्छा है, तो हो सकता है मल्लिका आपको कहती नजर आए ना, मुझे तो पसंद ही नहीं आया। आइए बात करते हैं, एक और नजरिए को सुनते हैं। नंद किशोर तुलस्यान जी हमारे साथ हैं। सर, सबसे पहले अपना परिचय दें।
जी, मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट, SICASA chairman, Dhanbad institute of chartered accountant का।
जी। सर, आप dhanbad से ही हैं?
जी हाँ, मैं dhanbad से हूँ।
आपको क्या लगता है dhanbad के लोग बजट कितना समझते हैं?
Dhanbad के चार्टर्ड अकाउंटेंट तो सारे बजट समझते हैं, पूरी गहन चर्चा होती है, लोग समझते हैं, पेपर भी आ, हमारे पेपर का कवरेज भी काफ़ी सही है तो अच्छे से समझते हैं।
ठीक है, ठीक जी
और इसी पे और चर्चा और गहराई से हो और दोनों के बीच में जो गैप है, चार्टर्ड जो समझते हैं और व्यापारी जो समझते हैं वो एक समतल हो जाए, इस नज़रिए से यह प्रोग्राम काफ़ी अच्छा है।
जी, चलिए एक बार आप फिर इनवाइट कर देंगे dhanbad की जनता को।
जी हाँ, मैं dhanbad की जनता को इनवाइट करना चाहता हूँ कि वे ज़रूर इस प्रोग्राम में आएँ और हमारे साथ साथ हमारे नज़रिए से भी लाभान्वित हों।
सर वेन्यू बताइएगा और डेट एंड टाइम।
आ, ये राजकमल में आयोजित की जा रही है, राजकमल सरस्वती शिशु विद्या मंदिर में। साढ़े दस बजे से ये प्रोग्राम चालू हो जाएंगी, शाम को चार बजे तक चलेंगी, साढ़े चार बजे तक।
जी।
और ये चार तारीख शनिवार को आयोजित हो रही है। हाँ, ये निःशुल्क भी है और सभी लोग इसमें आमंत्रित हैं।
Agriculture accelerator fund, PM Pranam, defence को कितना आवंटन हुआ और सबसे ज्यादा किसका आवंटन हुआ? बजट कितने लाख करोड़ का था? 45.03, पैंतालीस दशमलव शून्य तीन लाख करोड़। दिमाग कितना कॉम्प्लेक्स फील करता है ना, लगता है सब कुछ कितना टफ है। रहते हम भारत में ही हैं, हमें भी फर्क पड़ता है महंगाई और बेरोजगारी से। लेकिन जब बजट आता है तो हम केवल इतना ही जान पाते हैं कि इस बार सोने के दाम बढ़ेंगे, फ्रिज सस्ता होगा, आयकर में कितनी छूट मिली है। भारत में आम लोगों के बीच बजट का मतलब केवल इतना है। इस मिथक को तोड़ने की एक कोशिश की जा रही है। ये जो दूरी है, जो डिवाइड है, डिजिटल डिवाइड तो है ही, साथ ही साथ समझ की जो डिवाइड है, अंडरस्टैंडिंग की जो डिवाइड है, उसको खत्म करने का, कम करने का बीड़ा उठाया है समाज के कुछ प्रबुद्ध जनों ने। आप भी आमंत्रित हैं चार तारीख को राजकमल में होने वाले इस सेमिनार में। आइए और अपने देश के बजट को समझिए, क्या फर्क पड़ता है आपको और आपके अपनों को, वो सब नज़दीक से देखिए।